मोनिशा खटवानी ने की पॉलोमी दास की भविश्वानी हुए बड़े खुला से टेरो काड रिडर और अभिनेतरी मोनिशा खटवानी इन दिनों बिग बॉस के घर में धमाल मचा रही है वो अपने दोस्तों की अक्सर भविश्वानी करती रहती है और इस बार उन्होंने पॉलोमी दास से जुड़ी कुछ खास बाते बताई है हालंकि भविश्वानी से पहले पॉलोमी ने बताया कि कैसे उन्हें आज भी पूरानी दास्ताय याद नहीं है दरसल पॉलोमी ने बताया कि वो ब्रेन हैमरे जैसी खतरनक परिशानी से जूज रही थी जब वो पूरी तरह से स्वस्थ हुई तो उन्हें अतीत के 5-6 मैने याद भी नहीं थे लेकिन खुसी की बात यह है कि वो फिर से काम पर लौट गई है वो अपने भाव ग्यादों को खोलती हैं जिसे सुनकर मौनिशा हैरान रह जाती है इसके बद मौनिशा ने पॉलोमी का टेरो किया जिसके बद पॉलोमी ने अपनी ताकत और कमजोरी के बारे में जानने के इच्छा चाहिर की मौनिशा ने बताया कि उन्हें धहर बनाए रखने की जवरत है और धहर ही उनकी सबसे बड़ी थाकत है जबकि पॉलोमी को किसी को धोका देना महंगा पढ़ सकता है क्योंकि मौनिशा का मानना है कि धोका देने से उनकी परिशानिया बढ़ सकती है आपको बता दे पॉलोमी ने इस से पहले भी अपने इटालियन बॉइफिर्ट के साथ पास साल के लंबे रिलेशन्सिप के बाद ब्रेक अप के बारे में चर्शा किया था जब उन्होंने इस बारे में बात करना सुरू किया तो उनकी आखों में आसु आ गये थे खेर दोस्तों आपका पसंद दिदा प्रतियोगी कौन है हमें अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन न बताए इस खबर से जोड़ी ताजा अपडेट पाने के लिए बने रहे IWM बस के साथ